तुसी देखरे हैं उसकाई निउस पंच्वापते में हम अमता थ्वाड़ी नाल इस वर दी वड़ी ते हम खवर चुड़ी होई है लुध्याना एंकाउंटर देना था बीते कल लुध्याना दे दो रहा नेड़े पोलस ते गैंक्स्ट्रा विचाले मुटपेड होई जिसतो बाद पोलिस देवलों लगाता रहे अप्रेशन चलाए जा रहे सी ते हून एंकाउंटर ते मगरों पोलिस देवलों एक एहम प्रेस वार्था कीती गई है ते इससे सब नू लेके हून इससे विचाले बोपारी संभव जैन दा वीडियो भी सामने आया है वीडियो चारी क करके समभजान की कुछ आख रहा है सब तो पहला तो हनु ओ सुनोने मेरा नाम समभजान है सत्रा तरीक तीन शुकर वार को शाम को आठ वजे मुझे कुछ व्यक्तियों ने गुली मारकर अगवा कर लिया था और लगबर तीन घंडे के बाद मुझे सुनसान जगा पर फैंक मैं कमिशनर पुलिस श्री कुलदीब चहल जी का तहे जिल से धन्यवादी हूं जिन्होंने खुब परस्नली होस्पिडल में आकर मेरा हाल चाल जाना और मुझे मेरी सेक्योर्टी का भी आश्वासन दिया और आश्वासन दिया कि दोशियों को जल्दी ही बखडा जाएगा मैं लुझाना पुलिस और पंजाब पुलिस का तहे जिल से धन्यवादी हूं जिन्होंने इतनी जल्दी एक्शन लेते हुए दोश्यों को बंती सजा जी धन्यवाद इस सब नूल है के पुलिस देवलो प्रेस कॉंफरेंस करके चंडी करदे वेच की कुछ आख्या गया है ओभी सुन दिया जो दो इनके किंग पिंज हैं ये सानेवाल एरिया में कहीं चुपे हुए हैं और C.I.A. 1 की जब टीम इनको पकड़ने पहुची तो इन्होंने पुलीस पे फाइरिंग कर दी पुलीस ने अपने सेल्फ डिफेंस में फाइरिंग की जिसमें ये दो लोगों को गोली लगी और इनको हॉस्पिटल ले जाया गया जहां इनको मृत घोशित किया गया इस इनकाउंटर में हमारे एक A.S.I. सुखदीब सिंग के हाथ में गोली लगी है और वो इंजर्ड है उनको भी हॉस्पिटलाइज किया गया है पंजाब पुलीस का एक ये रिजॉल्व है एक दरण निश्चा है कि जितने भी एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं गैंस्टर्स हैं और ड्रग पेडलर्स और ड्रग स्मगलर्स हैं इनके खिलाफ सक्ट से सक्ट कारवई की जाए ये कोई मेसेज नहीं हमारा काम है क्रिमिनल्स को पकड़ना और अगर क्रिमिनल्स के मन में कोई इस तरह का कोई विचार हो कि पुलीस से हम एंकाउंटर करके या पुलीस का नुकसान करके चले जाएंगे तो ये संभब नहीं है और पंजाब पुलीस पूरी तरह से सक्षम है और पूरी मुस्तेदी से इन सब क्या सामना कर रही है इन सब के खिलाफ पुराने केसे रिजिस्टर्ट है जो संजीव कुमार संजू है उसके खिलाफ दो एफ आई आर्स है एक जगराओं में एक लोदेवाल में एक दोहजार सोला की है एक दोहजार सत्रा की है जो शुबम अलियस गोपी है उसके खिलाफ दो एफ आई आर्स हैं एफ आई आर नमबर 257 ऑफ डिविजिन 6 लुधियाना ऑफ 2020 और एफ आई आर 57 ऑफ 2023 ऑफ पुलीस दिविजिन नमबर 4 similarly the other accused who have been arrested they also have previous criminal background mandeep kumar जो arrest हुए है उनके खिलाफ focal point लुधियाना में 2020 की एफ आई आर है और इसी तरह जो इनके चार मेंबर्स हैं ये इन सबका notorious background है इनके सबके एफ आई आर से और criminal background है इन में जो ज्यादातर मेंबर्स हैं वो यूपी और बिहार और स्टेट के बाहर के हैं और जो हमारे local दो लड़के involved थे वो ये एक ही महले में रहते थे और वहाँ इन्होंने इस gang को बनाया और लोगों से जबरन वसूली शुरू की मैं तो अनुदसिया कि इस gang दे पंज members असी गरफतार कीते हैं और investigation जारी है जिस जिस तरह चीज़ा निकलनगी हैं असी तो अडिनाल सांटी करें यह देखिए मैं आपको बताओं एक लुद्याना की इंडस्टिलिस्ट हैं वो अपने घर आ रहे थे जब रास्ते में तक्रीबन आठ साड़े आठ बजे सत्रा ग्यारा की बात है सत्रा नवेंबर को सवा आठ बजे यह बहादर के रोड पे जब यह पहुँचे तो इनके मोटर साइकल से इनकी गाड़ी पे को रोका गया यह उतर के जब उनसे बात करने लगे तब तक पीछे से यह पांच मेंबर्स आए और इन्हों ने इसको इनको ओवर पावर कर लिया इनको बंधक बनाके इनकी गाड़ी में बिठाके लुद्याना के अलग-अलग रस्तों में घुमाते रहे इनकी आँखों पे पटी बांदी उसके बाद इनके पैर में जब शोर मचाने लगे तो इनके पैर में गोली मारी वह हॉस्पिटलाइस रहे हैं और उसके बाद फि पुलीज के पास इनको बाहर फेक के उसके बाद ये फ्रार हो गए पुलीज ने केस रेजिस्टर किया और उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया 17-11 को इस ग्रुप के पांच मेंबर्स को पुलीज ने गिरफतार किया जिनका नाम मंदीब कुमार, फ्रेम जीप कुमार, संतो पुलीज ने फ्रेमिलिकषि के इना ने प्लाइनिंग कीती तो, कर्डेनाल संजी करा दो आपको बाहर फिस्ट्रों, दो मैगजिन्स, छे लाइफ कारटरिजज और दो एंप्टी एंप्टी रिकावर कीती हैं, मौके तो, पिस्टिल्स आर, बहुत भूर आजे, 7.62, ए सारा एदे इन्वेस्टिकेशन जा रही है, वो सारे साथे रेड पार्टी बहुत भी कई जगा गई हैं, पंजाब दे विच बारों काफी नजायज हतियार आ रहे हैं, और तुसी देखिया हुएगा, 3-4 दिन पहला, खना पोलीस वलों एक नाके दे उते, एक हतियार दी पढ़या गया, उसदे बाद असी एदा बैकवर्ड लिंकेज कटदे, कटदे, मद्यपदेश तक गए, और एस पूरी चेन देवेच चाली वेपन सानू, 40 वेपन सानू, 40 वेपन सानू, पता लगया है, उन्ना सारे तक कारवई किते जा रहेगी, नहीं, उन्ना को लो मिले जना दा इनकाउंटर के या, वो दे बारे डिटेल्स आ रहे हैं ने, आसी तोटे नाल शेती सांजी करेंगे, बाकी पंजाब पुलीज दा एक रिजॉल्व है कि असी जिना साड़ा गैंक्स्टर्स और जड़े ड्रग स्मगलर्स से उन्ना दे खिलाफ असी सक्त कारवई कर रहे हैं, जैवें कि तुछी जान देओं के साड़ा एक एज़ी टीएफ एंटी गैंक्स्टर टास्पोर्स अ बनाई है और इसे तहर असी तोटल आप 10 मॉड्यूल्स हों तक इस साल दे वेच टेरिज्म रिलेटेड जो टेरिस्टे 10 मॉड्यूल्स असी बर्स्ट कीते हैं, 63 टेरिस्स अब बिन अरेस्टेड, दो एकए 47 राइफल्स हासी रिकावर कीते हैं, बताली रिवल्वर्स हुंता कसी ग्रफ रिक और की तेया और इस तरह काफी द्रोन वगेरा, 91 द्रोन्स है विल्टोन। तिल नाओ, तो यह और तिकिं अच्छन अगेस्त। अल थे तरह दो थे कि अगेस्ट अगेस्टू। काफी साड़े बाहरों बैठके एक कारवाईया करांदे है और पंजाब पुलीस वलों उना दे खलाफ भी लगतार कारवाई जारी है जड़े साड़े रेड कॉर्नर नोटिसे असी इशू कीते है एक्स ट्रडिशनली काफी काम हो रहे है और चेती सानू ओदे रिजाल्ट्स मिलन दी उमीद है उन तक जड़ा साड़ा एंटी गैंग्स्टर फ्रांट ते काम है गया है आठ सो तिरासी साड़े बंदे होंता कसी गैंग्स्टर्स दे फड़े हैं छे गैंग्स्टर्स न्यूट्रलाइज कीते जा चुके है दो सो पिचासी गैंग्स्टर्स दे मोड्यूल्स असी बर्स्ट कीते हैं नौसो आट दे करीब इना कुलो वेपन असी रिकावर कीते हैं, एक सो नबे इना दी गडियां असी रिकावर कीते हैं, और इसे तरह काफी सारा पैसा जड़ा इना केसे दे विच, सिगा वो असी रिकावर कीता है. कैसो, somehow we have got very good results and we keep on doing, we have identified certain hot spots pertaining to drug and pertaining to crime, we keep on doing our regular exercises to check the movement of criminals and in every CASO we recover, we recover this narcotics as well as weapons.